हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, Study Smart SSC में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये mensuration से पार्ट 13 है जिसमें हम डिस्कस करेंगे spheres के ऊपर क्वेश्चंस को। सिर्फ spheres ही नहीं है, यहाँ पे आपको कुछ और क्वेश्चंस यहाँ पे एक्स्ट्रा मैंने लिए हुए हैं, spheres, hemispheres और कुछ एक्स्ट्रा के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो आपने अभी तक mensuration के 12 पार्ट नहीं देखे हैं तो आपको लिंक मिल जाएगा सबसे लास्ट में, या फिर आप PLAYLIST से जा कर के देख सकते हैं, या फिर जो भी एडवांस मैथ के टॉपिक्स हैं आप देख सकते हैं PLAYLIST में जा कर के। और यहाँ पे हम पार्ट 13 डिस्कस कर रहे हैं। तो spheres के फार्मूला वगैरह आपने पढ़ रखे होंगे। हम डायरेक्ट क्वेश्चंस पे चलते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे हैं जिनको तो आप समझ करके ही रखिए। तो देखिए, पहला क्वेश्चन यहाँ पे मैं लेता हूँ, लिखा हुआ है a hollow spherical metallic ball has an external diameter 6 centimetre and is half centimetre thick. The volume of the ball in centimetre cube is, take pi equal to twelve upon seven. तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि स्फेयर का मतलब क्या होता है। स्फेयर का मतलब जैसे आप क्रिकेट की बॉल समझ सकते हैं, कोई भी एक बॉल समझ सकते हैं, सर्कल का थ्री डी फॉर्म है स्फेयर। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि कोई एक हॉलो स्फेरिकल मेटलिक बॉल है, मतलब मेटल की कैसी बॉल है, हॉलो है, मतलब पूरा मेटल नहीं भरा हुआ है, बीच में उसके मेटल नहीं है। और बता रहे हैं कि उसका डायमीटर कितना है, 6 सेंटीमीटर। तो अगर मैं ऐसे टू डी में ही आपको समझाऊं कि ये मान लेते हैं कि मेटलिक बॉल है, तो कह रहे हैं कि इसका डायमीटर कितना है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी कितनी है, तो ये कह रहे हैं 6 सेंटीमीटर है। फिर कह रहे हैं कि and is half centimetre thick, मतलब इसकी मोटाई की बात कर रहे हैं, कितनी मोटी है ये बाल, तो ये कितनी है, हाफ सेंटीमीटर। तो ऐसे समझ सकते हैं कि इस चारों तरफ से, यहाँ पे तो टच कर गया, टच नहीं करेगा, चारों तरफ से हाफ सेंटीमीटर ये आपकी थिक है। तो ऐसे केस में आपको volume निकालना है बॉल का कितना होगा, तो मतलब ये जो बीच वाला एरिया है ये आपको निकालना होगा, या आप कह सकते हैं बीच वाला जो ये volume है ये आपको चाहिए होगा। तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि आप यहाँ पे एक बार फॉर्मूला लगा दीजिए volume का स्फेयर का, एक बार आप ले लीजिए इसका जो, अ, रेडियस है वो कितना है, डायमीटर 6 सेंटीमीटर है, तो रेडियस कितना हो जाएगा, या मैं कहूँ कैपिटल आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 3 सेंटीमीटर। और एक बार आप रेडियस ले लीजिए जो अंदर वाली, मतलब ये जो सतह आपकी हाफ सेंटीमीटर मोटी है इधर से भी और हाफ सेंटीमीटर इधर से भी, तो टोटल ये कितना हो जाएगा, आधा इधर से कम करिए, आधा से इधर से कम करिए, तो अब डायमीटर कितना बचा, तो अब बचता है 5 सेंटीमीटर का। तो रेडियस कितना हो जाएगा, स्मॉल are कितना हो जाएगा, पाँच बटे में दो सेंटीमीटर। बस आपको दोनों के volume का डिफरेंस निकाल लेना है, वही इसका बॉल का volume होगा। ओके, तो स्फेयर का volume का फॉर्मूला क्या होता है, four by three pi R cube. ये एक सिंपल फॉर्मूला है। यहाँ पे आपको दो स्फेयर के volume निकालने हैं तो आपको क्या करना होगा कि फोर बाई थ्री पाई तो दोनों में कॉमन रहेगा, केवल जो आर ये है यही केवल बदल रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, फोर बाई थ्री पाई को कॉमन ले लीजिए, ब्रैकेट में आप क्या करिए, capital R cube minus small R cube है, स्क्वायर नहीं क्यूब। तो फोर बाई थ्री ये पाई या पाई की वैल्यू आप डायरेक्ट यहाँ से रख सकते हैं कितनी, बाईस बटे सात। आर क्यूब की वैल्यू कितनी है, तीन का क्यूब करेंगे कितना मिल जाएगा, सत्ताईस, माइनस में स्मॉल आर क्यूब की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच का क्यूब करेंगे कितना मिलेगा, तो पाँच का क्यूब करेंगे तो एक सौ पच्चीस, दो का क्यूब करेंगे तो आठ, तो ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस बटे में आठ। अब आपको इसको सॉल्व कर लेना है, सत्ताईस गुणे में आठ करेंगे तो कितना मिल जाएगा, आप ऐसे कह सकते हैं कि तीस गुणे में आठ करेंगे तो दो सौ चालीस होगा और उसमें से चौबीस घटा दीजिए, मतलब मैंने सत्ताईस को तीस माइनस तीन के तौर पे लिख लिया तो आसान हो जाएगा। दो सौ चालीस में से चौबीस को घटाएंगे दो सौ सोलह मिलेगा, तो ये हो जाएगा चार बटे तीन गुणे में बाईस बटे सात, और ये आपका दो सौ सोलह में से एक सौ पच्चीस घटाएंगे, दो सौ सोलह में से एक सौ पच्चीस आप घटाएंगे तो सोलह में से पाँच जाएगा कितना बचेगा एक, और यहाँ पे बचेगा ग्यारह, ग्यारह में से बारह जाएंगे कितना बचेगा नौ, और ये तो आपका पूरा कट ही जाएगा, नाइन्टी वन आ जाएगा, तो ये नाइन्टी वन अपॉन में एट आ गया। कुछ कट रहा है क्या, सात कट जाएगा, इसको तेरह बार में काट देगा, और क्या कटेगा, और ये आपका कट जाएगा फोर टाइम्स में कट जाएगा, ये ग्यारह बार में कट जाएगा, चार से चार कट गया, ग्यारह गुणे तेरह बटे में तीन, ये आंसर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे आंसर देखिए कैसे है, इस रूप में है, तो आपको पहले ग्यारह और तेरह को क्या करना होगा, गुणा करना होगा, और किसी भी नंबर का ग्यारह से गुणा करना मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा आपके लिए कठिन काम नहीं होगा। आपने अगर मेरी स्पीड मैथ की वीडियोज़ अगर देखी हुई हैं तो आपको बहुत आसान लगेगा। तो आप ट्रेडिशनल वे में भी कह सकते हैं ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, तो ये आ गया एक सौ तिरालीस बटे में तीन। अगर आप कट करिए कितनी बार में कट होगा, तो तीन गुणे में चार, बारह बार कटेगा, ये कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, तीन सते इक्कीस, बचेगा कितना दो, तो ये आ जाएगा सैंतालीस सही दो बटे तीन। ये आ गया volume किसका, बॉल का। तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन नहीं है, ये तो मैंने आपको बताया था कि इस तरह से आपको आंसर लाना है। ऑप्शन कौन सा सही है, थर्ड वाला, सैंतालीस सही दो बटे तीन। और ये SSC CGL prelims का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। A solid metallic sphere of radius 3 decimeter is melted to form a circular sheet of 1 millimeter thickness. The diameter of the sheet so form is. अब देखिए कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस आए जिसमें क्या पूछा जाए, जिसमें आपको एक कोई भी शेप रहे, चाहे वो स्फेयर रहे, चाहे कोन रहे, चाहे सिलेंडर रहे, कोई भी शेप रहे जिसको पिघला करके मेल्ट करके किसी दूसरे शेप में ढाला जाए या फिर किन्हीं और शेप में ढाला जाए अलग-अलग क्वांटिटी में, तो ऐसे जो भी क्वेश्चंस होंगे उनमें बस एक बात आप छोटी सी ध्यान रखिए कि अगर किसी भी चीज़ को पिघला करके कोई और दूसरी चीज़ बनाई गई है तो इस जैसे अगर मैं ये स्फेयर ले लूँ, इसको मैं पिघला करके क्या बना दूँ, एक कोन बना दूँ, तो इसमें क्या सिमिलैरिटीज़ होंगी, मतलब अगर मैं इस स्फेयर को पिघला करके ये कोन बना रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है कि जितना मटेरियल इस स्फेयर में है उतना ही मटेरियल किस में होगा, इस कोन में होगा। या फिर अगर मैं दूसरे टर्म में अगर बात करूँ तो क्या हो जाएगा कि इसका जो volume है इसके volume के क्या होगा, बराबर होगा। ठीक है, तो ये बस छोटा सा पॉइंट अगर आपको याद रहता है तो आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। और यहाँ पे बनाया क्या जा रहा है स्फेयर का, एक सर्कुलर शीट है वन मिलीमीटर की थिकनेस की। तो ऐसे समझ सकते हैं जैसे कोई सिक्का है, ठीक है, तो सिक्का होता है, होता तो वो गोला है, इस आपका कैसा होता है वो एकदम आपका सिलेंडर शेप का नहीं होता है, सर्कुलर होता है, लेकिन उसमें थिकनेस होती है, मोटाई होती है। तो वो क्या एकदम सिलेंडर की तरह काम करता है। जैसे ये आपका ये गोला हो गया, इसमें थोड़ी सी इसकी कुछ थिकनेस होगी और फिर आपका ये नीचे से सर्कुलर होगा जैसा कि सिलेंडर में होता है। तो यहाँ पे स्फेयर को कन्वर्ट किया जा रहा है एक सिलेंडर में, तो इसका मतलब क्या हो गया कि four by three pi r cube is equal to pi r square h, ये आपके आपस में बराबर होंगे। यहाँ पे ध्यान रखिए दोनों के आर डिफरेंट होंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे अलग अलग लिखे हैं। अब कुछ कट सकता है, पाई से पाई तो कट जाएगा। अब क्या क्या पता है हमको, हमको पता है कि जो स्फेयर है उसका रेडियस कितना है। यहाँ पे इसका क्या दिया गया रेडियस थ्री डेसीमीटर। आंसर देखिए आपको सब मीटर में पता चल रहा है, तो इसका मतलब डेसीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करिए। तो एक मीटर बराबर कितने डेसीमीटर, तो एक मीटर बराबर होता है दस डेसीमीटर। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो थ्री डेसीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करें कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री। तो चार बटे में तीन गुणे ये कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री का whole cube is equal to r square की वैल्यू हमको यहाँ से पता करनी है, ठीक है, आर स्क्वायर की वैल्यू पता करनी है। यहाँ पे हमको एच दिया गया है, थिकनेस दी गई है, मतलब ऊंचाई दी गई है कितना, वन मिलीमीटर की। एक मीटर बराबर कितने वन मिलीमीटर होता है, तो एक मीटर बराबर एक हज़ार मिलीमीटर। तो इस हिसाब से देखा जाए इसको मीटर में अगर हम कन्वर्ट करें, एक मिलीमीटर कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। अब आपको क्या करना है, बस आपको आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेनी है। अब हमको निकालना है, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा कठिन काम है। ये चार बटे तीन होगा, इसको हम कह दें ज़ीरो पॉइंट थ्री इंटू में ज़ीरो पॉइंट थ्री इंटू में ज़ीरो पॉइंट थ्री और बटे में ये आपका आ जाएगा नीचे कितना ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। अब कुछ कट रहा है क्या? जी हाँ कट रहा है। ये इसको काट देगा कितनी बार में, ज़ीरो पॉइंट वन टाइम्स में। अब अगर इन तीनों का गुणा करें तो तीन गुणे तीन कितना हो जाएगा नौ, और नौ गुणे पे पॉइंट वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे अगर आप तीन गुणे तीन कर रहे हैं नौ, तो आप ऐसे नहीं लिखेंगे इसे ज़ीरो पॉइंट नाइन, ये तो गलत है। यहाँ पे पॉइंट कितने अंक के बाद लगेगा, दो अंक के बाद। तो zero point three zero point three का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। और फिर से इसको पॉइंट वन से गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो नाइन, और नीचे क्या है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। तो ये पॉइंट से पॉइंट हट गया तो नाइन बाई वन ये सिंपल हो जाता है। और यहाँ पे क्या बचता है, फोर बचता है, जिसको आप क्या करिए सीधे चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो चार से आप मल्टीप्लाई करेंगे नौ को तो कितना मिल जाएगा छत्तीस मीटर। ठीक है, ये कितना मिल गया छत्तीस मीटर।
अब आप तुरंत ऑप्शन में नहीं देखिएगा, क्यों? क्योंकि आर स्क्वायर की वैल्यू है, तो आर स्क्वायर की वैल्यू इतनी आ गई, तो आर की वैल्यू कितनी होगी, अंडर रूट छत्तीस मतलब छः मीटर। ओके, तो ये आर की वैल्यू आपको पता चल गई। लेकिन आपको निकालना क्या है, डायमीटर निकालना है। यहाँ पे देखिए गड़बड़ी हो सकती है कि आप फोर्थ वाले ऑप्शन को टिक करके आगे बढ़ जाइए, इन केस अगर आपने क्वेश्चन को सही से नहीं पढ़ा है। अगर पढ़ा है तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे डायमीटर चाहिए, मतलब इसमें आपको दो का गुणा करना होगा तो आपको मिल जाएगा बारह मीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। देखिए इसी तरह का क्वेश्चन है, क्या लिखा गया है कि twelve sphere of the same size are made by melting a solid cylinder of sixteen centimetre diameter and two centimetre height, the diameter of each sphere is. मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि कोई सिलेंडर है, ठीक है, ये आपका सिलेंडर है। अब इसके बारे में आपको क्या क्या चीज़ें पता हैं कि इसकी हाइट पता है और क्या पता है, और इसका रेडियस पता चल सकता है क्योंकि डायमीटर दिया गया है। कह रहे हैं कि इसको पिघला करके, मेल्ट करके हमने क्या बनाए हैं, बारह सेम साइज के स्फेयर बनाए हैं। मतलब ऐसे करके हमने बारह spheres इसको बनाए हैं, लेकिन ये सब क्या है, सेम साइज के हैं, मतलब सबकी रेडियस क्या है, बराबर है। तो आपको यहाँ पे निकालना क्या है कि डायमीटर ऑफ ईच स्फेयर। तो डायमीटर ऑफ ईच स्फेयर मतलब किसी भी एक स्फेयर का आप रेडियस निकाल लीजिए, उसको दो से गुणा कर दीजिए। तो करना कैसे है आपको ये समझ में आ गया अगर कि कभी भी अगर कोई भी चीज़ पिघला करके अगर कोई चीज़ बनाई गई है, मतलब जो इसका volume होगा वो इन सब के, यहाँ पे सब सारे शेप क्या हैं, स्फेयर के, तो स्फेयर के volume के बराबर होगा, लेकिन ये कितना, एक स्फेयर का नहीं, इसमें आप बारह का गुणा कर दीजिए, ये volume आपस में बराबर होगा, बस यही आप बराबर कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको पता है सिलेंडर का volume कितना होता है, तो सिलेंडर का volume होता है pi R square H is equal to sphere का volume कितना होता है, हम बारह से गुणा कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे बारह स्फेयर बने हुए हैं, तो ये क्या हो जाएगा four by three pi R cube. यहाँ पे हम इसको आर क्यूब कर देते हैं, वैसे तो उल्टा हो गया है, ये इस बड़ा होना चाहिए, ये छोटा होना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, डिनोशन की बात है, इसके नंबर आपके नहीं कटेंगे। पाई से पाई तो आपका कट ही जा रहा है, तीन गुणे में चार ये कट गया, चार गुणे में चार सोलह हो गया, और कुछ कट, यहाँ पे देखिए वैल्यूज़ क्या है, हाँ इनके वैल्यूज़ आपको पता है क्या कि इसका डायमीटर कितने का है, सोलह सेंटीमीटर का, तो मतलब इसका रेडियस कितना हो जाएगा आठ का। तो यहाँ पे आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, आठ गुणे में आठ मतलब चौंसठ, और एच की वैल्यू कितनी दिया गया है, दो सेंटीमीटर, मतलब चौंसठ गुणे में दो, और यहाँ पे क्या आ गया है सोलह, और गुणे में कितना आ गया है आर क्यूब. अब कुछ कट रहा है क्या, जी हाँ कट रहा है, सोलह इसको चार बार काट देगा, चार दूनी आठ, तो आर क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई आठ, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो। अब आपको आर की वैल्यू पता चल गई, मतलब हर एक हर एक स्फेयर कितना है दो सेंटीमीटर रेडियस का है, लेकिन आपको निकालना क्या है, डायमीटर निकालना है। तो डायमीटर निकालना है तो इसमें हमको क्या करना पड़ेगा, दो का गुणा, तो कितना हो जाएगा चार सेंटीमीटर। ओके, तो ये आपका हो गया। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया। अगर इस तरह के क्वेश्चन में कभी कंफ्यूजन हो तो आप क्या करिए, जैसे ये डायमीटर आ गया ना चार सेंटीमीटर, इन केस अगर कंफ्यूजन होती है तो कि आपने सही निकाला है कि नहीं, तो आप क्या करिए, चार सेंटीमीटर जैसे ये आ गया है, ठीक है, ये तो डायमीटर है, रेडियस आपको पता चलेगा कितना है, दो सेंटीमीटर का, तो आप यहीं पर रख दीजिए इसको। तो यहाँ पे आप देखिए कितना हो जाएगा आठ, ये कितना हो गया चौंसठ गुणे में दो, और यहाँ पे अगर आप रख दीजिए कितना, यहाँ पे रख दीजिए दो, तो ये दो का क्यूब हो जाएगा, तो दो का क्यूब हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा सोलह गुणे में, और ये दो का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, चौंसठ गुणे में दो, चौंसठ गुणे में दो करेंगे तो कितना मिलेगा एक सौ अट्ठाईस, और सोलह गुणे में आठ करेंगे तो भी कितना मिलेगा एक सौ अट्ठाईस। दोनों वैल्यूज़ क्या है बराबर, मतलब आपने जो किया है सही है चेक करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा हुआ है by melting a solid lead sphere of a diameter 12 centimetre, three small spheres are made whose diameters are in the ratio three is to four is to five. The radius of the small sphere is. अच्छा, यहाँ पे कह रहे हैं कि कोई 12 डायमीटर का स्फेयर है जिसको तीन छोटे-छोटे स्फेयर में पिघला करके बना दिया गया है और उनके डायमीटर का यहाँ पे रेशियो दिया गया है। ध्यान रखिए डायमीटर का रेशियो दिया गया है। तो इसको कैसे करेंगे, करना हमको वही है कि यहाँ पे आपका ये वाला जो volume होगा जो बड़े स्फेयर का है वो इन तीनों जो छोटे-छोटे आपके स्फेयर बने हैं इनके volume का सम होगा, मतलब उनके volume के सम के बराबर होगा। तो volume दोनों तरफ से बराबर करना है। तो यहाँ पे आप क्या पाते हैं कि volume क्या हो जाएगा four by three pi r cube, और यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए फोर बाई थ्री पाई यहाँ पे r one cube plus r two cube plus r three cube. मतलब ये कोई फार्मूला नहीं है, four by three pi r one cube इसके लिए, फिर इसके लिए, फिर इसके लिए, तीन अलग अलग के लिए करेंगे तो फोर बाई थ्री तो कॉमन है, तो ये कॉमन और यहाँ से ये कॉमन कट गया। अब क्या क्या वैल्यूज़ हैं देखिए, यहाँ पे आपको डायमीटर्स दिए गए हैं। ऐसे कह सकते हैं कि डी वन की वैल्यू कितनी है थ्री एक्स गुणा कर लें, डी टू की वैल्यू कितनी है फोर एक्स और डी थ्री की वैल्यू कितनी है फाइव एक्स। अगर हमको रेडियस निकालना है तो क्या है, दो से भाग देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा थ्री बाई टू एक्स, ये कितना हो जाएगा टू एक्स और ये कितना हो जाएगा फाइव बाई टू एक्स। अब ये सारी वैल्यूज़ आप क्या करिए यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दीजिए इनकी इनकी पोजीशंस पे और आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे आर क्यूब की वैल्यू क्या रखेंगे, तो यहाँ पे आपको डायमीटर पता है बारह सेंटीमीटर है, तो रेडियस कितना होगा छः सेंटीमीटर, तो छः का क्यूब करेंगे तो कितना मिलेगा दो सौ सोलह। यहाँ पे फोर बाई थ्री और इंटू में पाई तो कट ही गया दोनों तरफ से, बस इन सब का आपको क्या करना है क्यूब, तो थ्री बाई टू का क्यूब करेंगे तो कितना मिल जाएगा सत्ताईस बटे में आठ एक्स प्लस यहाँ पे क्यूब भी होगा इसका, टू एक्स का क्यूब करेंगे तो कितना मिलेगा एट एक्स क्यूब प्लस में फाइव बाई टू एक्स का क्यूब करेंगे तो कितना मिल जाएगा एक सौ पच्चीस बटे में आठ एक्स क्यूब। क्या कॉमन है, एक्स क्यूब कॉमन है, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं इसका आप एलसीएम ले सकते हैं, एक्स क्यूब तो ऐसे कॉमन ही है, आप इसका एलसीएम ले लीजिए तो ये कितना हो जाएगा आठ आ जाएगा, तो वो भी आपका कॉमन हो गया। तो यहाँ पे और क्या बचेगा देखिए आठ है तो ये सत्ताईस हो जाएगा, और यहाँ पे नीचे तो क्या है वन है तो आठ अट्ठाईस चौंसठ हो गया, प्लस में यहाँ पे कितना है एक सौ पच्चीस है तो एक सौ पच्चीस ही रहेगा।
फिर देखिए कितना हो जाएगा 216 और ये आपका एक्स क्यूब इंटू में बटे में आठ, सत्ताईस, चौंसठ और एक सौ पच्चीस जोड़ लीजिए, सात चार ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, फिर क्या हो गया छः दो आठ, आठ दो दस, दस एक ग्यारह, फिर ये कितना आ गया एक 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 दो, कितना आ गया दो सौ सोलह ही आ गया। तो यहाँ पे देखिए गुणे में दो सौ सोलह आ गया, तो ये दो सौ सोलह ये दो सौ सोलह कट गया, एक्स क्यूब बटे में एट कितना हो जाएगा, तो आपस में क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे तो x cube is equal to eight हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू। अब एक्स की वैल्यू टू आ गई, आपको पता चल गई। तो एक्स की वैल्यू जब आपको पता चल गई तो आपको क्या निकालना है, radius of the small sphere, smallest sphere. तो स्मॉलेस्ट स्फीयर वही होगा जिसका यहाँ पे डायमीटर सबसे छोटा होगा, तीन वाला। तो यहाँ पे इस, यहाँ पे एक्स की वैल्यू बस आपको रख देनी है, तो एक्स की वैल्यू दो रखेंगे तो कितना मिल जाएगा तीन बटे में दो इंटू में दो, दो से दो कट गया, कितना आ जाएगा तीन सेंटीमीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लिखा हुआ है a sphere of radius two centimetre is put into water contained in a cylinder of base radius four centimetre. ठीक है, मतलब कोई सिलेंडर का, सिलेंडर नुमा कोई भी बर्तन है जिसमें पानी भरा हुआ है, उसमें एक स्फेयर को डाला गया है और सबके यहाँ पे मेजरमेंट दिया गया है। मतलब जो सिलेंडर है उसका बेस रेडियस कितना है चार सेंटीमीटर का, और जो स्फेयर है उसका रेडियस कितना है दो सेंटीमीटर का। कहें कि if the sphere is completely immersed into water the water level in the cylinder rises by. कह रहे कि अगर जो स्फेयर है वो पूरा का पूरा डूब जाता है पानी में, तो बताइए जो पानी का लेवल है वो कितना सेंटीमीटर वो या कितना मीटर ऊपर बढ़ा है। वैसे यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया गया, आंसर भी सेंटीमीटर में है, सेंटीमीटर में निकालना है। तो इसको कैसे करेंगे आप, अगर प्रैक्टिकली आप देखिए तो आपको ऐसे बताऊं कि मान लेते हैं ये सिलेंडर है आप, ठीक है, एक बार मतलब समझ लेंगे क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है, तो इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, आप सारा कर लेंगे। मान लेते हैं कि यहाँ पे पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये आपका पानी भरा हुआ है, ओके। अब इसमें अगर आप कोई गोला डालते हैं, मतलब स्फेयर डालते हैं, तो क्या होगा कि जब स्फेयर आप इसमें डालेंगे, ये स्फेयर है मान लेते हैं, इसमें जब आप पुट करेंगे तो ये स्फेयर क्या होगा, इसमें जब नीचे जाएगा बैठेगा और पूरा क्या हो जाएगा पानी के अंदर डूब जाएगा, तो ये जितनी जगह घेरेगा, पानी वाली जितनी जगह इसने घेरी है, वहाँ का पानी क्या होगा, वहाँ का पानी ऊपर उठ जाएगा, क्योंकि पानी कम ऐसा तो होगा नहीं सोख लेगा इसको। जितनी जगह इसने घेरी है स्फेयर ने, उतनी जगह का पानी क्या होगा, ऊपर उठ के कुछ लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आपको यही बताना है कि यहाँ पे जो वाटर का लेवल है वो कितना राइज हुआ है, ठीक है, तो ये आपको निकालना है। तो अच्छा क्वेश्चन है, कैसे करना है इसको आप समझिए कि आपको ये बस यहाँ से अगर स्ट्राइक कर गया कि जितना volume होगा स्फेयर का उतना ही volume होगा ये जो बढ़ा हुआ पानी है इसका। बाकी शेप तो इसका कैसा रहेगा, पानी जो है सिलेंडर के अंदर है तो पानी का भी शेप कैसा होगा, सिलेंड्रिकल ही होगा। तो यहाँ पे रेडियस में तो कोई बदलाव होगा नहीं, बस आपको इसका एच निकाल लेना है। तो बस आपको क्या करना है, फोर बाई थ्री पाई सिलेंडर, अगर स्फेयर का जो रेडियस है उसको मैं आर क्यूब ले लूँ, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इतना आपको बस इतने के volume को बराबर कर देना है। तो सिलेंडर है तो ये क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच के बराबर। पाई से पाई वैसे ही कट गया। अब कुछ वैल्यूज़ आप रिप्लेस कर दीजिए, four into four by three R cube की वैल्यू, मतलब स्फेयर जो है उसका रेडियस कितना है दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर आप रिप्लेस करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, दो का क्यूब आठ, इंटू में आर स्क्वायर, आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी है चार सेंटीमीटर, तो चार सेंटीमीटर करेंगे स्क्वायर तो ये कितना हो जाएगा सोलह, इंटू में ये कितना है एच। अब देखिए कुछ कट रहा है क्या, अगर कुछ कट रहा है तो आपके लिए आसान हो जाएगा क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, पूरा का पूरा कट गया। या फिर ऐसे भी देख सकते थे इसको आप, ये आठ चौक बत्तीस हो जाता तो ये दो से दो कट गया, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई टू बाई थ्री सेंटीमीटर। तो आपको क्या पता चल गया पानी कितना ऊपर बढ़ा है, टू बाई थ्री सेंटीमीटर ऊपर बढ़ा है। थर्ड वाला जो ऑप्शन है ये सही होगा। इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो आप कोई भी क्वेश्चन होगा थोड़ा सा अगर लॉजिकली उसको समझ लेंगे कैसे क्या क्वेश्चन कह रहा है तो आप आसानी से उसको कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा हुआ है a metallic hemisphere is melted and recast in the shape of a cone with the same base radius as that of the hemisphere. अच्छा, यहाँ पे हेमिस्फेयर की बात करें, हेमिस्फेयर का मतलब क्या कि अगर आप स्फेयर को बीच में बीच में से कट कर दीजिए तो वो क्या बन जाता है हेमिस्फेयर। ये कुछ ऐसे समझिए, ठीक है, ये ऐसे गोला रहेगा, ठीक, कटोरे नुमा शेप आपको ये ऐसे दिख रहा होगा। तो ये क्या है हेमिस्फेयर। कह रहे हैं कि हेमिस्फेयर को मेल्ट करके क्या बना दिया गया, कोन बना दिया गया, कोन का शेप दे दिया गया। लेकिन ये क्या कह रहे हैं कि जो हेमिस्फेयर का रेडियस है वही क्या है, इस कोन का भी रेडियस है, दोनों के रेडियस क्या है बराबर, और दिया गया है कितना कैपिटल आर। तो कह रहे हैं कि if H is the height of the cone, कि अगर कोन की हाइट क्या है वो कैपिटल एच है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो वही हमको अप्लाई करना है, दोनों के volume क्या होंगे बराबर। तो हम इसको हेमिस्फेयर का क्या होता है volume two by three pi R cube is equal to इसका क्या होगा वन बाई थ्री पाई, अब आर दोनों में बराबर है तो आर स्क्वायर एच, थ्री से थ्री कट गया, पाई से पाई कट गया, और कुछ कट रहा है क्या, आर स्क्वायर से ये कट जाएगा, केवल आर बचेगा, तो इधर एच बचा, इधर कितना है टू आर, तो एच बराबर में टू आर, ये रिलेशनशिप आ रही है। कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट वाला ऑप्शन ही आपके लिए सही है। टिक करिए, आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है a hemispherical cup of radius four centimetre is filled to brim with coffee. The coffee is then poured into the into a vertical cone of radius 8 centimeter and height 16 centimeter. The percentage of the volume of the cone that is remains empty is. अच्छा, मतलब ये कह रहे हैं कि आपका कोई भी हेमिस्फेरिकल कप है, ठीक है, मतलब ये आपका ऐसे हेमिस्फेरिकल कप है।
तो इस कप में कह रहे हैं इसकी रेडियस दी गई है कितना है, फोर सेंटीमीटर इसकी रेडियस है। तो कह रहे हैं कि इसमें कॉफ़ी कॉफ़ी का पाउडर डाला गया है, ऐसे समझ लीजिए कि ये उससे पूरा भरा हुआ है। अब इसको हम पलट देते हैं किसी कोन में, कोन शेप में पलट देते हैं। जैसे ये कोन है, इस तरह के शेप में किसी बर्तन में हमने पलट दिया तो ये बर्तन पूरा भरा नहीं, तो कुछ लेवल तक ये बर्तन भरा है। तो आपको बताना क्या है कि कितना ये खाली रह गया, ये पार्ट जो खाली रह गया ये कितना परसेंटेज है। तो हमको क्या समझ में आता है इस क्वेश्चन के द्वारा, क्वेश्चन को पढ़ के आपको ये समझ में आता है कि दोनों के volume आपके इक्वल नहीं है। volume आपके इक्वल होते तब तो ये पूरा भर जाता। तो हमको ये समझ में आता है कि अगर हम दोनों के volume निकाल लें तो हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो हेमिस्फेयर का volume क्या होता है, two by three pi r cube, two by three, और यहाँ पे क्या है पाई है, तो पाई को मैं पाई ही रखने देता हूँ, इसमें पाई ही रहेगा, हो सकता है कट जाए। आर क्यूब की वैल्यू कितनी है, रेडियस है चार, तो चार का क्यूब कितना हो जाएगा चौंसठ, तो इसको हम कर देते हैं चौंसठ। दूसरी तरफ इसका अगर हम volume निकालें तो इसका volume कितना आ जाएगा, one by three pi r square h. R square h मतलब यहाँ पे आर कितना है आठ सेंटीमीटर, तो आठ गुणे में आठ करेंगे कितना हो जाएगा चौंसठ, और गुणे में हाइट कितनी है सोलह, तो चौंसठ गुणे में सोलह। अब ये आपको पता चल गया दोनों के volume. अब आपको बताना क्या है कि percentage of the volume of the cone that remains empty, कितना परसेंटेज कोन का जो है वो एम्प्टी रह जाता है, ये आपको निकालना है। तो हम ये समझे के देखें कि कितना पार्ट इसका खाली रह गया है। तो अगर आप देखिए यहाँ पे कुछ आप फिट कर सकें तो बड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए क्वेश्चन को करना कि अगर आप इसको देखिए ये क्या है वन बाई थ्री पाई चौंसठ इंटू में सोलह, अगर इसको मैं थोड़ा सा तोड़ लूँ कैसे, एक बटे में तीन पाई गुणे में चौंसठ, और इसको क्या कर लूँ सोलह को मैं ऐसे तोड़ लूँ दो गुणे में आठ करके, तो अगर आप देखिए तो इतना वाला जो पार्ट है वो क्या आ गया इसके बराबर आ गया। यही तो लिखा हुआ है two by three pi into चौंसठ, यहाँ भी वही लिखा हुआ है two by three pi into चौंसठ, और ये आठ वाला जो हिस्सा है ये आपका अलग रह गया। तो ऐसे आप समझ सकते हैं क्या कि यहाँ पे अगर आप देखें, मतलब अगर मैं इसको इससे रिप्लेस कर दूं, मतलब अगर हम ये समझ लें कि ये आपका volume we one है और ये क्या है volume we to है, और हम V one upon V two निकाल लें तो हमको ये समझ में आएगा कि ये क्या हो जाएगा, ये पूरा कट ही जाएगा इससे, और नीचे क्या बचेगा वन बाई एट, मतलब वन बाई एट हिस्सा जो है वो उसका कितना, वन बाई एट जो हिस्सा है वो उसका भरा हुआ है, ठीक है, मतलब इतना हिस्सा उसका क्या है भरा हुआ है। तो खाली हिस्सा कितना होगा, तो पूरा मान लेते हैं एक ही होगा, तो एक में से वन बाई एट घटा लीजिए, कितना बच जाएगा सेवन बाई एट। तो सेवन बाई एट जो हिस्सा होगा वो उसका क्या होगा, खाली होगा। तो इसको आप क्या कर लीजिए, परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, सौ से गुणा कर लीजिए, आसानी से आपको आंसर मिल जाएगा। सात सौ बटे में आठ करेंगे तो आप देखें कितना हो जाएगा, आठ अठाई चौंसठ होगा, कितना बचेगा साठ बचेगा, तो ये हो जाएगा आठ सते छप्पन, फिर कितना बचेगा चार बचेगा, आठ पंचे चालीस, सत्तासी दशमलव पाँच परसेंट ये आंसर आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगर ये तरीका ना समझ में आए, थोड़ा सा डिफिकल्टी लगे आपको, क्या कह रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा है कैसे हो रहा है, तो आप जो परसेंटेज निकालने वाला फॉर्मूला होता है कि व्हाट परसेंट मोर और लेस देन वाला, उससे आप निकाल लीजिए कि इसका जो volume है वो इसके volume से कितना अधिक है। जितना अधिक होगा उतने ही परसेंट वो रिमेन होगा। समझ रहे हैं ना कि मान लेते हैं अगर इसका volume 100 है और इसका volume कितना है 300 है, ऐसे ही तो आप अगर ये निकाल लेते हैं कि इसका volume 100 है और इसका volume 300 है, तो आप ऐसे ही समझ जाइए कि इसका कितना हिस्सा खाली होगा, तो आप 100 घटा दीजिए, मतलब 200 हिस्सा इसका क्या होगा, खाली होगा। तो ऐसे ही आपको निकाल लेना है। तो बस हम वही कर लेते हैं। हमको क्या करना है कि इसमें से इसको घटाना होगा, ठीक है, ताकि ये बड़ी वैल्यू है, इसमें से हम इसको घटाते हैं और डिवाइडेड बाई दिस आपको कर देना है। तो आप देखिए इन दोनों में इतनी जो गोले में चीज़ें हैं वो तो कॉमन ही आ जाएंगी। क्या आ जाएगा, two by three pi into में चौंसठ, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, आठ बचेगा, तो आठ, और यहाँ पे क्या बचेगा एक, तो एट माइनस वन, यही फॉर्मूला हम लगा रहे हैं जो पहले लगाया था। अपॉन में नीचे क्या आएगा, नीचे जो ये वाली वैल्यू है ये आ जाएगी, तो यहाँ पे जो ब्रैकेट वाली वैल्यू है वो तो वैसे ही रहेगी, two by three pi into में चौंसठ और गुणे में ये आठ, ठीक है, ऐसे ही लिख सकते हैं। तो ये आपस में कट गया, आठ में से एक चला जाएगा, कितना बचेगा सात, गुणे बटे में आठ, और यहाँ पे गुणे में सौ भी होता है, गुणे में सौ। तो यहाँ से भी आपको समझ में आ जाएगा और डायरेक्ट आप आंसर निकाल सकते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अब ये जो क्वेश्चन है देखिए थोड़े से डिफरेंट वाले हैं। लिखा हुआ है if both the radius and height of the right circular cone are increased by twenty percent its volume will be increased by. कह रहे हैं कि अगर कोई राइट सर्कुलर कोन है उसके रेडियस और हाइट दोनों को ही ट्वेंटी परसेंट बढ़ाया जाता है तो उसका volume कितने परसेंट इंक्रीज होगा। तो ध्यान रखिए फॉर्मूले पे अगर ध्यान दीजिए तो क्या होता है फॉर्मूला कोन का one by three pi r square h. अब यहाँ पे वन बाई थ्री और पाई तो कांस्टेंट है तो इनका तो कोई असर पड़ेगा नहीं। ये क्या है पाई स्क्वायर एच। तो अगर इसको मैं ऐसे तोड़ लूँ तो ये हम कह सकते हैं कि वेरिएशन कितने यहाँ पे हैं, तो एक दो तीन वेरिएशन है। तो हमको इफेक्टिव परसेंट लगाना होगा ट्वेंटी परसेंट वाला, बस आपको दो बार लगाना पड़ेगा और आपको आंसर मिल जाएगा। डायरेक्ट भी कुछ लोग लगा देते हैं, मतलब इफेक्टिव परसेंट का जो तीन वाला फॉर्मूला होता है उसको भी आप लगा सकते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ अगर दो में करके करें तो थोड़ा सा कैलकुलेशन में आपको आसानी मिलती है और गलत होने के चांसेस कम रहते हैं। मतलब आपको ये पता है कि रेडियस भी ट्वेंटी परसेंट है, हाइट भी ट्वेंटी परसेंट है, तो ज़्यादा टेंशन नहीं होगी। तो एक बार हम करेंगे twenty plus twenty plus twenty into में ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड, मतलब रेडियस और रेडियस को लेकर के, तो ये आपको जीरो से जीरो कट ही जाएगा, बीस बीस चालीस चालीस और दो गुणे में दो कितना हो जाएगा चौवालीस। फिर आप चौवालीस को ले लीजिए और यहाँ पे जो हाइट है ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज उसको ले लीजिए, इंक्रीज ही हो रहा है तो प्लस ही होगा, तो चौवालीस प्लस बीस और ये क्या हो जाएगा चौवालीस गुणे बीस बटे में सौ। चौवालीस और बीस कितना हो जाएगा, तो चौवालीस और बीस हो जाएगा चौंसठ।
और यहाँ पे देखिए कितनी बार में जाएगा, बीस पंचे सौ हो जाएगा, और ये कितना है चौवालीस, तो कितनी बार में जाएगा ये आठ पॉइंट फाइव, ये एट पॉइंट एट टाइम्स में चला जाएगा पूरा का पूरा। तो चौंसठ में एट पॉइंट एट जोड़ेंगे आप, एट पॉइंट एट जोड़ेंगे तो कितना मिल जाएगा सेवेंटी टू पॉइंट एट। तो ये आपको आंसर मिल गया। कौन सा ऑप्शन सही है, फोर्थ वाला। बस इतना ही समय लगना है, पाँच से दस मिनट का। मतलब मुझे करना होगा तो मुझे ये वाला स्टेप तो करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ये तो बहुत आसान है। बीस और बीस कितना हो जाएगा, बीस और बीस का इफेक्टिव परसेंट चौवालीस निकलेगा। मैं डायरेक्ट इसको करूँगा और इसमें मुझे करने में मेरे ख्याल से पाँच सेकंड का समय लगेगा, आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी तरह है, लिखा हुआ है each of the height and base radius of a cone is increased by hundred percent, the percentage increase increase in the volume of the cone is. फिर से वही है कि कोन है, अब उसकी हाइट और जो रेडियस है उस सबको हंड्रेड परसेंट बढ़ा दिया गया, तो वही हमको करना है कि रेडियस वही आर गुणे में आर इंटू में एच वाला करना है। तो radius hundred plus hundred plus hundred into में हंड्रेड बटे में हंड्रेड कर लेंगे, कितना हो जाएगा देखिए तीन सौ, तीन सौ प्लस फिर से जो हाइट है उसको लेकर के करेंगे तो ये कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड प्लस हंड्रेड, और ये कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड इंटू में हंड्रेड अपॉन में कितना हो जाएगा हंड्रेड, ये कट गया, ये तीन सौ एक, चार सौ, चार सौ तीन, सात सौ। पहला वाला ऑप्शन सही, टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी पे लिखा हुआ है if radius of cylinder is decreased by fifty percent and the height is increased by fifty percent to form a new cylinder the volume will be decreased by. अब यहाँ पे कुछ लोग सोचेंगे कि रेडियस को पचास परसेंट कम कर दिया गया, हाइट को पचास परसेंट बढ़ा दिया गया, तो कोई भी यहाँ पे ना तो इंक्रीज हुआ ना तो डिक्रीज हुआ, तो ऐसे पहले ऑप्शन को टिक करके चले आएंगे। जबकि अगर फॉर्मूला अगर आप देखें तो रेडियस क्या है, रेडियस आपकी स्क्वायर हो रही है, पाई आर स्क्वायर एच होता है ना सिलेंडर का, तो आर यहाँ पे दो बार है और एच केवल एक बार है। तो हमको क्या करना है कि सिलेंडर का जो रेडियस है वो दो बार डिक्रीज करना होगा, मतलब एक बार हमको इफेक्टिव परसेंट लगाना होगा डिक्रीज वाला, फिर यहाँ पे हमको प्लस के साथ लगाना होगा। तो आर इंटू आर में अगर हम निकालें तो ये कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टी माइनस फिफ्टी, और ये क्या हो जाएगा प्लस फिफ्टी इंटू में फिफ्टी अपॉन में हंड्रेड। ये प्लस क्यों हुआ, क्योंकि ये भी माइनस ये भी माइनस, जब दो माइनस गुणा होते हैं तो क्या हो जाता है प्लस। ये जीरो से जीरो कट गया, ये कितना हो गया पचास और पचास सौ, और पाँच गुणे पाँच कितना एक्स, ये आपका पच्चीस, और ये माइनस में है ये प्लस में है, तो सौ में से पच्चीस घटेगा तो कितना आ जाएगा माइनस में सेवेंटी फाइव। अब आपको पता है कि ये जो हाइट है इसको इंक्रीज़ किया गया है, तो आपको हाइट को इंक्रीज़ वाले फॉर्मूले पर रखना होगा। तो क्या होगा कि ये पचहत्तर में हमको पचास जोड़ेंगे, माइनस में ये कितना हो जाएगा पचहत्तर गुणे में पचास बटे में सौ, पचहत्तर में से पचास आप घटाएंगे तो कितना मिलेगा माइनस में पच्चीस, पचास दूनी सौ हो जाएगा, और दो को आप काटेंगे पचहत्तर से तो कितनी बार में कटेगा देखिए, तो ये आपका दो तिया छः, दो सत्ते चौदह, सैंतीस दो में पाँच, लेकिन माइनस में।
तो ये आपका आ जाएगा सैंतीस दशमलव पाँच। दोनों को जोड़िए कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका बासठ दशमलव में पाँच परसेंट का ये डिक्रीज शो करेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ? थर्ड वाला ऑप्शन सही हुआ। तो कोई भी परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीज का क्वेश्चन आए तो बस इतना ध्यान रखिए कि उसमें कौन-कौन से वेरिएबल कितने बार गुणा हो रहे हैं। जैसे यहाँ पे आर कितनी बार गुणा हो रहा है, दो बार, तो आपको एक बार इसके साथ लगाना होगा और जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसको एच के साथ आप लगा दीजिए, आपको सही आंसर मिल जाएगा। और बहुत आसान होता है इफेक्टिव परसेंट को यूज़ करना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊँगा mensuration के ही, जिससे आपकी mensuration के ऊपर जो पकड़ है वो और मजबूत हो सके, exam से पहले एकदम निर्भीक होकर के जा सकें exam को देने के लिए। आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा और लाइक करने के बाद आपको मुझे कमेंट करके बताना होगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ताकि मुझे और ज़्यादा यहाँ पे प्रोत्साहन मिले और इस तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। वीडियो अगर पसंद आया तो आप इसे शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, उनका भी डर दूर कर सकते हैं। और अभी तक अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की यूजफुल इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहेगी। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.